नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है competition community में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस लेक्चर में हम पिछले कुछ दिनों का National और इंटरनेशनल करंट अफेयर एनालिसिस करने जा रहे हैं। लास्ट टाइम हमने 14 नवंबर तक जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे उन सब का एनालिसिस कर लिया था। आज के इस लेक्चर में 15 नवंबर से लेकर 25 नवंबर तक जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सब का हम यहाँ एनालिसिस करने वाले हैं। शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो वो आपको मिलेगा टेलीग्राम चैनल पर। अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन के फर्स्ट कमेंट में भी पिन किया हुआ है, तो वहां से क्लिक करके आप पीडीएफ प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा। इसके अलावा अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की अगर तैयारी कर रहे हो, रेगुलर करंट अफेयर प्राप्त करना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर जो है वो नोटिफिकेशन मिलता रहे। और आज का ये जो हमारा करंट अफेयर का सेशन है, अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो ये सेशन बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। हम डेली नहीं पढ़ते हैं, हम वीकली ही पढ़ते हैं, लेकिन जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं उन सब का यहाँ एनालिसिस करते हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं। लेकिन सबसे पहले आज जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर हम एनालिसिस करने वाले हैं, सबसे पहले देखते हैं कौन कौन से वो टॉपिक्स हैं। तो सबसे पहला है सऊदी अरब की अध्यक्षता में 15वें G20 शिखर सम्मेलन 20-21 नवंबर 2020 को आयोजित किया गया। इसके बाद 12वां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन आभासी रूप से यानी कि वर्चुअल रूप से 17 नवंबर 2020 को रूस की मेजबानी में आयोजित किया गया, जिसमें भारतीय प्रधानमंत्री ने भी भागीदारी की। और हाल ही में 10वें आसियान देशों और उनके 5 अन्य मुक्त व्यापार साझेदार देशों जैसे ऑस्ट्रेलिया, चीन, जापान, न्यूजीलैंड तथा दक्षिण कोरिया के बीच क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक साझेदारी यानी कि रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप पर हस्ताक्षर किए गए। इसके बाद आज का हमारा टॉपिक है महाराष्ट्र के लोनार झील और आगरा उत्तर प्रदेश की सूर सरोवर झील को रामसर साइट में जोड़ा गया है। इसके बाद पीएम मोदी ने जैनाचार्य श्री विजय वल्लभ सुरेश्वर जी महाराज की 191 जयंती समारोह को चिन्हित करने के लिए स्टैचू ऑफ पीस का अनावरण किया। उच्च प्रदर्शन computing artificial intelligence super computer Param Siddhi ने दुनिया के शीर्ष 500 सबसे शक्तिशाली गैर वितरित यानी कि नॉन डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटर सिस्टम में 63वीं रैंक हासिल की है। इसके बाद आज का हमारा टॉपिक है 17 नवंबर 2020 को भारत, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और जापान की 9 सेनाओं ने मालाबार अभ्यास के दूसरे चरण में भाग लिया और दुनिया के सबसे बड़े विमान युद्धपोत जिसे हम यूएसएस निमित्ज के नाम से जानते हैं, इस युद्धपोत ने भी इस अभ्यास में भाग लिया। इसके बाद आज का हमारा टॉपिक है भारतीय नौसेना अंडमान सागर में 23 से 25 नवंबर 2020 तक 27वें भारत सिंगापुर द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास सिम्बेक्स की मेजबानी करेगी। इसके बाद न्यूयॉर्क के लेखक डगलस स्टुअर्ट ने बुकर पुरस्कार जीता 2020 के लिए। उनका जन्म जो है ग्लासगो में हुआ था। इसके बाद आज का हमारा टॉपिक है भारतीय reserve bank 1 million Twitter follower वाला पहला केंद्रीय बैंक बन गया है और इस तरह आरबीआई जो है यूएस फेडरल रिजर्व बैंक और यूरोपीय सेंट्रल बैंक से आगे है। इसके बाद अब हम प्रत्येक टॉपिक का ब्रीफ में एनालिसिस करते हैं, जिसमें हमारा आज का सबसे पहला टॉपिक है G-20 summit 2020। तो आप लोगों को पता है कि हाल ही में G-20 summit 2020 का आयोजन वर्चुअली रूप से किया गया। हालांकि इसका आयोजन जो है सऊदी अरब का प्रमुख शहर रियाद में किया जाना था, लेकिन कोरोना संक्रमण की वजह से इस वर्ष G20 सम्मेलन का जो है वर्चुअली आयोजन किया गया। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि सबसे पहले पॉइंट पे तो आप ये ध्यान रखिएगा कि 2020 का G20 शिखर सम्मेलन जो है वो सऊदी अरब की अध्यक्षता में आयोजित किया गया और कौन से क्रम का यह G20 सम्मेलन था, तो ये भी याद रखिएगा ये 15वां G20 सम्मेलन था। इसका आयोजन कब से कब तक किया गया ये भी परीक्षा में पूछा जाता है, तो याद रखिएगा कि 20 और 21 नवंबर 2020 को 15वें G20 शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस वर्ष का थीम क्या था, तो इस वर्ष का थीम था realising the opportunities of the 21st century for all. तो आपको इसका थीम भी याद रखना है क्योंकि परीक्षा में यहां से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। और देखिए जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं ना, सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की मैं बात कर रहा हूं, तो जितने भी इंपॉर्टेंट सबमिट होते हैं, चाहे वो G20 का सबमिट हो, चाहे वो ब्रिक्स का सबमिट हो, चाहे G7 का सबमिट हो, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। और जितने भी एजेंसीज होती है जो एग्जाम कंडक्ट करवाती है उन सब का ये फेवरेट क्वेश्चन होता है और यहाँ से हर साल किसी न किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में प्रश्न देखने को मिलता है। तो इसीलिए आप जितने भी पॉइंट्स यहाँ पर मैं बता रहा हूँ उसे आप बहुत अच्छे से करके जाइएगा। ना सिर्फ वनडे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होता है बल्कि आपके मेंस एग्जामिनेशन के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, तो थीम याद रखिएगा। और भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बातें कही गई और उस महत्वपूर्ण बातों में सबसे अगर महत्वपूर्ण बात देखें तो 2015 में साइन हुआ था पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट। उस एग्रीमेंट में कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन को कम से यानी कि न्यूनतम स्तर पर लाने की बात की गई थी। तो यहां पर भारत के द्वारा यह कहा गया है कि कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन को कम करने के लिए भारत सरकार की तरफ से यहां पर बहुत सारे ठोस कदम उठाए गए हैं। उस ठोस कदम में अगर कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पे हम बात करें तो सबसे पहला बिंदु है रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में। यहां पर भारत द्वारा कहा गया कि वर्ष 2022 तक भारत जो है यहाँ पर 175 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी का उत्पादन जो है वो करने लगेगा और इस लक्ष्य को बहुत आसानी से प्राप्त कर लेगा। इसके अलावा भारत द्वारा यह भी कहा गया कि वर्ष 2030 तक भारत जो है 450 गीगावाट का लक्ष्य निर्धारित किया है रिन्यूएबल एनर्जी उत्पादन के क्षेत्र में। इसके अलावा अगर सेकंड पॉइंट पे हम बात करें, सिंगल यूज प्लास्टिक को खत्म करने के लिए भारत सरकार की तरफ से अभियान चलाया जा रहा है, इस बात पर भी फोकस किया गया भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा। इसके अलावा एलईडी लाइट्स और उज्ज्वला स्कीम जब से लॉन्च किया गया है तब से कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन जो है बहुत हद तक कम किया गया है। यहाँ पर एक डेटा दिया जाता है भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा। उनके द्वारा कहा जाता है कि जब से ये दोनों स्कीम शुरू हुआ है तब से प्रतिवर्ष 3.8 करोड़ टन कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन को बचाया जा रहा है। इसके अलावा उज्ज्वला स्कीम के तहत में कहा जाता है कि भारत में तकरीबन 8 करोड़ गैस सिलेंडर जो है वितरित किए जा रहे हैं उज्ज्वला योजना के तहत, जिससे कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन बहुत ही कम हुआ है। इसके अलावा अगर वनों का विस्तार की बात करें, भारत के द्वारा यहां पर कहा जाता है 2030 तक यहां 260 लाख हेक्टेयर जो खराब भूमि है, जो बंजर भूमि पड़े हुए हैं, उस पर वनों का विस्तार किया जाएगा। तो ये कुछ टारगेट है जो भारत सरकार के द्वारा निर्धारित किए गए हैं, चाहे 2030 तक 450 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी उत्पादन की बात हो, चाहे यहाँ पर आप वनों के विस्तार से संबंधित कुछ पॉइंट्स हो। तो G20 शिखर सम्मेलन में इन कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को जो है वो निर्धारित किया गया है। तो इन कुछ पॉइंट्स को आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा। G20 शिखर सम्मेलन 2020 में भारत ने जो मुद्दे रखे वो इस प्रकार से थे। इसके अलावा आतंकवाद से रिलेटेड भी बात की गई। 21st century में जो 2020 में कोरोना का काल चल रहा है, इसके बाद भारत की अर्थव्यवस्था किस प्रकार से होगी, पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था किस प्रकार से होगी, भारत ने किस प्रकार से तैयारी किया है, इन सारे बिंदुओं पर भी चर्चा किया गया है। इसके बाद यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम G20 से भी रिलेटेड देखते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। अगर 2020 के समिट से रिलेटेड क्वेश्चन ना पूछा जाए तो G20 से रिलेटेड भी क्वेश्चन बन सकता है। G20 के बारे में आपको याद रखना होगा कि G20 जो है आपका एक समूह है जिसकी स्थापना जो है 1999 में 7 देशों द्वारा किया गया था। ये 7 देश कौन कौन से थे? America, Canada, Britain, Germany, Japan, France और इटली। इनके विदेश मंत्रियों के द्वारा जो है G20 का स्थापना किया गया था। ये G7 countries हैं, इन्होंने ही G20 group की स्थापना की थी। इस ग्रुप को स्थापित किए जाने के पीछे का अगर हम उद्देश्य देखें तो दुनिया की अर्थव्यवस्था को एक दूसरे से साझा करने के लिए, ट्रेड को बढ़ाने के लिए, विकसित देश विकासशील देशों तक पहुंच सके और विकासशील देश विकसित देशों तक पहुंच सके, इसीलिए G20 समूह का स्थापना किया गया था। और विश्व के आर्थिक उत्पादन का वर्तमान समय में लगभग 80% उत्पादन जो है वो G20 countries द्वारा ही किया जाता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। और टोटल अगर हम वैश्विक जनसंख्या की बात करें तो 2/3 जनसंख्या जो है वो G20 countries के पास ही है। और अगर हम यहाँ पर G20 countries की बात करें तो G20 countries में कौन कौन से कंट्रीज शामिल हैं? सबसे पहले G7 में जितने भी कंट्रीज हैं, कनाडा हो गया, फ्रांस हो गया, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, ये G7 countries हैं। और यही G7 countries पहले G8 हुआ करता था 2014 से पहले, क्योंकि इसमें रशिया भी शामिल था। और क्रीमिया के मामले में फिर इस ग्रुप से रशिया को बाहर कर दिया जाता है, तो अब यह G7 है। तो इसके अलावा इस 7 कंट्री के अलावा रशिया भी इसमें शामिल है। और इसके अलावा कौन कौन से कंट्री इस G20 में शामिल है? तो आपका अर्जेंटीना है, ऑस्ट्रेलिया है, ब्राजील है, चाइना है, यूरोपीय यूनियन है, इंडिया है, इंडोनेशिया है, मैक्सिको है, सऊदी अरबिया है, साउथ अफ्रीका है, साउथ कोरिया है और टर्की है। तो इस तरह से बीसों देशों का नाम आपको ध्यान में रखना होगा कि कौन कौन से देश जो है वो G20 समूह के हिस्सा है, क्योंकि यहां से प्रश्न पूछा जाता है या 4-5 ऑप्शन दे दिया जाए, आपसे ये पूछ दिया जाए कि निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है वो G20 का हिस्सा नहीं है, तो आपको पता होना चाहिए कि G20 countries में कौन कौन से समूह हैं। देखिए, एक सबमिट होता है, चाहे वित्त मंत्रियों या फिर सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स का मीटिंग हो या फिर जो एनुअल मीटिंग होता है, एनुअल सबमिट होता है वो हो, लेकिन इसका कोई हेडक्वार्टर नहीं होता है। जिस वर्ष जिस देश में इसका आयोजन किया जाना होता है वहां पर ही वही देश जो है उस वर्ष G20 की अध्यक्षता करता है। चलिए, क्लियर है। इसके अलावा यह भी ध्यान रखिएगा कि वर्ष 2020 की जो अध्यक्षता है वो सऊदी अरब द्वारा किया गया और वर्ष 2022 में जो है G20 की अध्यक्षता भारत द्वारा किया जाएगा, यानी कि वर्ष 2022 में G20 शिखर सम्मेलन का आयोजन भारत में किया जाना है। क्लियर है। चलिए, इस मैप में भी देख सकते हो कि G20 countries जो है वो किस प्रकार से है। ये आपका वर्ल्ड मैप है, यहाँ पर सारी चीजें आपका क्लियर हो जाएगा। चलिए, इसके बाद जो हमारा अगला टॉपिक है BRICS summit 2020 के बारे में है। तो इसमें आपको क्या ध्यान रखना होगा, सबसे पहले ये ध्यान रखिएगा कि इस साल जो ब्रिक्स का समिट आयोजित किया गया वो वर्चुअली किया गया, यानी कि इस शिखर सम्मेलन को भी जो है कोरोना वायरस की वजह से वर्चुअली ही आयोजित किया गया है। 12वां शिखर सम्मेलन था ये और 17 नवंबर 2020 को रूस की अध्यक्षता में इसका आयोजन किया गया। थीम याद रखिएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे G20 का थीम मैंने बताया, उस प्रकार से BRICS summit का भी थीम जो है आपको याद रखना होगा। तो इसका थीम है global stability, shared security and innovative growth. ठीक है, 12वां ब्रिक्स सम्मेलन की अगर हम कुछ महत्वपूर्ण बातें देखें कि कौन कौन से मुद्दे पर जो है इस ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में बातें की गई, तो सबसे पहला पॉइंट है आतंकवाद का मुद्दा, दूसरा है अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं में सुधार, पोस्ट कोविड-19 की अर्थव्यवस्था और आत्मनिर्भर भारत। अगर हम इसको थोड़ा सा विस्तार में देखें तो टेररिज्म को काउंटर करने के लिए खासकर ब्रिक्स कंट्रीज के द्वारा अगर हम देखें तो ब्रिक्स कंट्री में आपका चाइना आ जाता है, भारत आ जाता है, इसके अलावा ब्राजील आ जाता है, इसके अलावा रसिया आ जाता है, इसके अलावा साउथ अफ्रीका आ जाता है। ये ब्रिक्स कंट्रीज हैं। तो इन कंट्रीज के बीच में टेररिज्म को किस प्रकार से काउंटर किया जा सके, टेररिज्म को किस प्रकार से खत्म किया जा सकता है, इन सारे मुद्दों पर बात की गई। इसके अलावा अगर अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं में सुधार की बात करें तो इसमें मुख्य रूप से दो बातों पर फोकस किया गया कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में किस प्रकार से सुधार किया जा सके और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन में किस प्रकार से सुधार किया जा सके, इन मुद्दों पर मुख्य रूप से चर्चा किया गया। और कोविड-19 के बाद की अर्थव्यवस्था किस प्रकार से होनी चाहिए, किस प्रकार से अर्थव्यवस्था हो सकती है, इस मुद्दे पर भी बात किया गया। और भारत सरकार द्वारा जो आत्मनिर्भर भारत अभियान चलाया जा रहा है, जिसका हाल ही में आत्मनिर्भर भारत 3.0 लॉन्च किया गया है, इन सारे मुद्दों पर भी बात की गई। और भारत आने वाले समय में किस प्रकार से अपनी अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ा सकता है, इन सारे मुद्दों पर जो है इस BRICS summit 2020 में बातें की गई है। चलिए इसके बाद यहाँ हम कुछ पॉइंट्स ब्रिक्स के बारे में भी समझते हैं, क्योंकि यहाँ से भी आपसे प्रश्न जो है वो पूछा जा सकता है। यहाँ थोड़ा सा ब्रिक्स के बारे में भी समझना बहुत जरूरी है कि आखिर ब्रिक्स है क्या, क्योंकि यहाँ से भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। तो ब्रिक्स, जैसा मैंने आपको बताया कि ये 5 देशों का समूह है। ब्रिक्स का मतलब क्या है? बी से ब्राजील, are से रसिया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से साउथ अफ्रीका। इसका पहला शिखर सम्मेलन यानी कि पहला समिट जो है वर्ष 2009 में आयोजित किया गया था रूस की अध्यक्षता में। उसके बाद अगर हम बात करें तो वर्ष 2010 में, पहले ये ब्रिक हुआ करता था, लेकिन वर्ष 2010 में इसमें साउथ अफ्रीका को ऐड किया गया। उसके बाद जो है यह ब्रिक्स बन गया। अब एक बात को ध्यान रखिएगा, हालांकि अगर हम यहाँ पर देखिए ब्रिक्स की स्थापना से रिलेटेड बात करें तो इसे वर्ष 2001 में ही स्थापित किया गया था, यानी कि इस पर सोच रखा गया था। उसके बाद धीरे धीरे ये प्रोसेस आगे बढ़ता गया और 2009 में फाइनली जाके इसका पहला सम्मेलन हुआ, जिसमें 4 देश शामिल हुए थे, ब्राजील, रसिया, इंडिया और चाइना। और जैसे मैंने बताया कि वर्ष 2010 में जो है इसमें साउथ अफ्रीका को शामिल किया गया था। अब तक किस प्रकार से ब्रिक्स का सम्मेलन हुआ है इस बात को आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहां से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। और खासकर इसमें यह ध्यान रखिएगा कि भारत में अब तक कितनी बार जो है ब्रिक्स का सम्मेलन और कौन कौन से वर्ष में आयोजित किया गया है। तो पहला ब्रिक्स सम्मेलन हुआ था 2009 में आपका रूस में हुआ था। दूसरा सम्मेलन हुआ था आपका ब्राजील में। तीसरा सम्मेलन जो हुआ था आपका चीन में हुआ था। चौथा सम्मेलन जो है आपका भारत नई दिल्ली में। तो याद रखिएगा कि पहली बार ब्रिक्स सम्मेलन का जो आयोजन है भारत में कब किया गया था? वर्ष 2012 में, जो कि नई दिल्ली में किया गया था। पांचवा ब्रिक्स सम्मेलन का आयोजन होता है दक्षिण अफ्रीका में और छठवां ब्रिक्स सम्मेलन का आयोजन होता है आपका ब्राजील का फोर्टेलेजा में। छठवां ब्रिक्स सम्मेलन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसी वर्ष जो है ब्रिक्स का एक अलग से बैंक का निर्माण किया गया था, जिस बैंक का क्या नाम था? New development bank. ये ब्रिक्स का एक अपना पर्सनल बैंक है। तो वर्ष 2014 में जब छठवां समिट इसका आयोजित हुआ था फोर्टलेजा में, उसी समय न्यू डेवलपमेंट बैंक को स्थापित किए जाने पर हस्ताक्षर किया गया था। सातवां सम्मेलन इसका आयोजन हुआ था रूस में ही। आठवां सम्मेलन इसका आयोजित हुआ फिर से भारत में, और भारत का कौन सा शहर? गोवा। और नौवां सम्मेलन आयोजित हुआ था आपका चीन में। 10वां सम्मेलन आपका आयोजित हुआ आपका दक्षिण अफ्रीका 2018 में। तो याद रखिएगा कि भारत में ब्रिक्स का शिखर सम्मेलन दो बार आयोजित किया गया है, पहली बार 2012 में और दूसरी बार जो है इसका आयोजन 2016 में किया गया। अब आपके लिए यहाँ पर एक प्रश्न है, इस प्रश्न का जवाब आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा। 2019 का BRICS summit कहाँ आयोजित किया गया था? क्योंकि आप 2020 का तो वर्चुअली आयोजित किया गया है और किसकी अध्यक्षता में किया गया है वो भी आपको पता है, रूस की अध्यक्षता में किया गया है। तो जरूर बताइएगा कि 2019 का BRICS summit जो है कौन से देश की अध्यक्षता में और कौन से शहर में आयोजित किया गया था। क्लियर? चलिए इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट का इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है आपका रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप यानी कि RCEP। इसे दुनिया का सबसे बड़ा व्यापारिक समझौता कहा जाता है। पिछले 7 वर्षों से लगातार भारत जो है इस व्यापार समझौते का हिस्सा रहा है, लेकिन इस वर्ष जो यह समझौता किया गया भारत इसका हिस्सा नहीं है। क्यों नहीं है? भारत के अपने कंसर्न्स हैं, इस पर हम चर्चा करेंगे। लेकिन सबसे पहले ये हम देख लेते हैं कि आखिर RCEP का जो व्यापारिक समझौता होता है वो किस प्रकार से होता है। तो RCEP का जो व्यापारिक समझौता होता है 10 आसियान कंट्रीज और जो 5 अन्य मुक्त व्यापार साझेदार देश हैं, इसमें कौन कौन से देश शामिल हैं? 5 जो अन्य देश हैं वो है ऑस्ट्रेलिया, चीन, जापान, न्यूजीलैंड और दक्षिण कोरिया। इसमें भारत भी हुआ करता था लेकिन इस वर्ष भारत नहीं है। और इन 15 कंट्रीज के बीच यानी कि 10 आसियान देश और 5 अन्य देश, इन देशों के बीच जो है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप पर हस्ताक्षर हाल ही में किया गया है। और जैसे मैंने आपको बताया कि भारत इस वर्ष इस व्यापार समझौते का हिस्सा नहीं है, भारत के कुछ अपने कंसर्न्स हैं, उस पर हम चर्चा करेंगे। लेकिन ये बात ध्यान रखिएगा कि अगर 7 वर्षों से, पिछले 7 वर्षों से भारत इसका हिस्सा रहा है और इस वर्ष भारत इसका हिस्सा नहीं है, तो ये आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, मुख्य परीक्षा के लिए भी और वनडे एग्जाम के लिए भी। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि भारत आखिर इस समझौते का इस वर्ष हिस्सा क्यों नहीं है। तो भारत के अपने कंसर्न्स है, भारत ने खुद डिसीजन लिया है कि इस वर्ष RCEP से भारत जो है वो बाहर रहेगा। पहला कंसर्न है व्यापार घाटा यानी कि ट्रेड डेफिसिट, और दूसरा जो कंसर्न है स्थानीय उत्पादों के हितों की रक्षा। दोनों बिंदुओं पे हम चर्चा करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम ट्रेड डेफिसिट को समझते हैं। अगर RCEP यानी कि Regional comprehensive economic partnership की बात करें तो भारत का जो ट्रेड डेफिसिट है बहुत ज्यादा है। 2018 और 19 का अगर हम आंकड़ा देखें तो RCEP से जो व्यापारिक घाटा भारत को हुआ वो लगभग 105 बिलियन डॉलर का था। सिर्फ अगर हम चीन से देखें तो भारत का जो ट्रेड डेफिसिट है वो 53.5 बिलियन डॉलर का है। आसियान कंट्री से अगर हम बात करें तो भारत का ट्रेड डेफिसिट जो 2018-19 के आंकड़ों के हिसाब से वो 21.8 बिलियन डॉलर का है। साउथ कोरिया से भारत का ट्रेड डेफिसिट 12.1 बिलियन डॉलर का है। वहीं ऑस्ट्रेलिया से भारत का जो ट्रेड डेफिसिट है वो 9.6 बिलियन डॉलर का है। और जापान से भारत का अगर ट्रेड डेफिसिट देखें तो 7.9 बिलियन डॉलर का है और न्यूजीलैंड से भारत का ट्रेड डेफिसिट 0.2 बिलियन डॉलर हो जाता है। टोटल ट्रेड डेफिसिट अगर हम देखें तो यहाँ पर 105.1 बिलियन डॉलर हो जाता है। तो बहुत अधिक व्यापार घाटे होने की वजह से भारत ने जो है इस वर्ष इससे अलग रहने का निर्णय लिया है। दूसरा, स्थानीय उत्पादकों के हितों की रक्षा की बात की गई है, यानी कि भारत अगर मान लीजिए कि भारत के जो सामान है दूसरे देश में जाते हैं तो जो भी देश अगर भारत के सामान को इंपोर्ट करता है तो जो इंपोर्ट पर टैरिफ मिलता है उस पर नाम मात्र का टैरिफ मिलता है, क्योंकि इस RCEP partnership के तहत 92% तक जो इंपोर्ट टैरिफ है उसे कम कर दिया जाता है। तो अगर भारत का सामान दूसरे देश में जा रहा है यानी कि RCEP countries के बीच जा रहा है और अगर 92% तक टैरिफ को आप कम कर दे रहे हो तो भारत के जो स्थानीय व्यापार है, तो भारत के जो उत्पादक हैं यानी कि भारत के जिस कंपनी का सामान दूसरे देश में गया यानी कि RCEP countries में गया तो वहां पर उनके प्रोडक्ट का जो कीमत है वो बहुत कम हो जाता है। तो भारत अपने स्थानीय उत्पादकों के हितों की रक्षा को ध्यान में रखते हुए भी RCEP से बाहर रहने का फैसला किया है। चलिए अब यहाँ हम कुछ पॉइंट्स जो है RCEP के बारे में समझते हैं, यानी कि रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप के बारे में समझते हैं। इसमें इस साल जो है टोटल 15 देश शामिल हुए, भारत इसमें शामिल नहीं हुआ, नहीं तो यह 16 देश होता। कौन होते हैं ये 15 देश? तो सबसे पहले तो ये समझिए कि जो 10 देश होते हैं वो आसियान कंट्रीज होते हैं। अगर हम आसियान कंट्रीज की बात करें तो कौन कौन से आसियान कंट्रीज हैं इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। ये आपके आसियान कंट्रीज हैं। कौन कौन सा हो गया? Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Myanmar, Vietnam, Laos, Cambodia, Philippines और ब्रुनेई। ये 10 देश जो है वो आसियान कंट्रीज हैं। इसके अलावा 10 देशों के अलावा 5 और देश जो है वो RCEP हस्ताक्षर किए हैं। ये 5 देश कौन कौन से हैं? South Korea, Japan, China, Australia और न्यूजीलैंड। ये 5 देश और 10 आसियान देश मिलाकर RCEP होता है। ठीक है। और यह एक तरह का फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होता है। जैसे मैंने बताया कि अगर 15 देश इस पर हस्ताक्षर किए तो वो देश दूसरे देश में जाकर आसानी से व्यापार कर सकते हैं। एक तरह का ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होता है। इस समझौते पर 15 नवंबर 2020 को हस्ताक्षर किया गया है इस वर्ष के लिए। और RCEP देश जो है विश्व की 1/3 आबादी और वैश्विक जीडीपी का 30% हिस्से का लगभग 26 ट्रिलियन से अधिक का जो है वो प्रतिनिधित्व करता है। और RCEP की अवधारणा जो है सबसे पहली बार नवंबर 2011 में जब आसियान कंट्रीज का 11वां शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था उसी समय किया गया था। और नवंबर 2012 में कंबोडिया में आयोजित 12वां आसियान शिखर सम्मेलन के दौरान जो है इस समझौते का प्रारंभिक वार्ताओं की शुरुआत की गई थी, यानी कि वर्ष 2012 में पहली बार। तो आसियान कंट्रीज के बारे में भी याद रखिएगा, टोटल 10 मेंबर है, दसों मेंबर के आपको नाम याद रखना होगा और 5 जो कंट्रीज इसके और अलग से जो अन्य देश हैं उसके बारे में भी याद रखिएगा। और ध्यान रखिएगा कि वर्ष 2020 में रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप में भारत शामिल नहीं हुआ है। तो इस तरह से आपको यहाँ कुछ पॉइंट्स को याद रखना होगा। क्लियर? चलिए इसके बाद का जो नेक्स्ट का टॉपिक है ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके बारे में भी आप लोग अच्छे से याद रखिएगा। हाल ही में भारत के दो आर्द्र भूमि को जो है वो रामसर साइट में जोड़ा गया है। पहला है आपका लोनार झील और दूसरा है आपका सूर सरोवर झील। तो सबसे पहले तो आपको ये याद रखना होगा कि इन दो साइट्स को हाल ही में रामसर साइट्स में जोड़ा गया है। तो आपसे प्रश्न इस प्रकार से पूछा जा सकता है, हाल ही में भारत के किन दो झीलों को रामसर साइट्स में जोड़ा गया है? ऑप्शन आपके सामने जिस प्रकार से भी हो तो दोनों का नाम आप याद रखिएगा। सबसे पहला है लोनार झील और दूसरा है आपका सरोवर झील। रामसर साइट्स और रामसर कन्वेंशन के बारे में आगे मैं आपको बताने वाला हूं, लेकिन सबसे पहले आप इन दोनों झीलों के बारे में याद रखेंगे क्योंकि आपसे यहां से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। महाराष्ट्र में आपका स्थित है लोनार झील और आपका जो सूर सरोवर झील है वो आगरा यानी कि उत्तर प्रदेश में स्थित है। सूर सरोवर झील को जो है वो कित्थम झील के नाम से भी जाना जाता है और लोनार झील को जो है वो एक क्रेटर झील के रूप में जाना जाता है। क्रेटर झील का मतलब क्या हुआ कि जो ज्वालामुखी से उत्पन्न जो गड्ढे होते हैं और उस गड्ढे में अगर पानी भर जाते हैं तो जो उससे झील बन जाता है उस झील को क्रेटर झील कहा जाता है। भारत में मुख्य रूप से दो क्रेटर झील हैं। सबसे पहला है आपका लोनार झील और इसके बाद पुष्कर झील जो कि राजस्थान में स्थित है उसे भी एक क्रेटर झील के रूप में माना जाता है। ये भारत के कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट रामसर साइट्स हैं। इसमें टोटल जो भारत में रामसर साइट है उसके नंबर नहीं है, जितने भी इंपॉर्टेंट रामसर साइट्स हैं उसके नंबर है। मैं आपको भारत में अभी वर्तमान समय में टोटल रामसर साइटों की संख्या कितनी है उसे भी आपको बताने वाला हूं, लेकिन उससे पहले हम यहाँ पर रामसर कन्वेंशन के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं और समझने का प्रयास करते हैं कि आखिर ये रामसर कन्वेंशन है क्या। रामसर कन्वेंशन की हम बात कर रहे थे तो रामसर कन्वेंशन जो है आपका 2 फरवरी 1971 को ईरान के शहर रामसर में अस्तित्व में आया था, यानी कि आपका 2 फरवरी 1971 को रामसर कन्वेंशन पर हस्ताक्षर किया गया था। कहाँ किया गया था ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो ईरान का शहर जो है वो रामसर में ही किया गया था और रामसर में इसका हस्ताक्षर किया गया था, अस्तित्व में आया था, इसलिए इसे रामसर कन्वेंशन के नाम से जाना जाता है। और रामसर कन्वेंशन के अंडर में जितने भी साइट्स को ऐड किया जाता है वो रामसर साइट्स कहलाते हैं। क्लियर है? और इसका उद्देश्य क्या था? तो अंतर्राष्ट्रीय महत्व की जितने भी वेटलैंड्स हैं, यानी कि जितने भी आर्द्र भूमि हैं, उनको संरक्षित करने के उद्देश्य से विश्व के राष्ट्रों के बीच में की जाने वाली यह पहली संधि है। और इस संधि के अनुसार विश्व स्तर पर हो रहे वेटलैंड्स यानी कि आर्द्र भूमियों के नुकसान को रोकने और उसे संरक्षित कराने की दिशा में जो है वो प्रयासरत है क्या? Ramsar convention. और भारत जो है 1 फरवरी 1982 को इस कन्वेंशन में शामिल हुआ था। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, याद रखिएगा। आपसे पूछा जा सकता है कि भारत रामसर कन्वेंशन में कब शामिल हुआ था, तो भारत 1 फरवरी 1982 को जो है रामसर कन्वेंशन का हिस्सा बना था। साथ में आपको यह भी याद रखना होगा कि भले भारत 1 फरवरी 1982 को रामसर कन्वेंशन में शामिल होने वाला देश बना था, यानी कि इसमें शामिल हुआ था, लेकिन भारत के शामिल होने से पहले ही रामसर साइट्स में भारत के दो साइट्स को जोड़ा गया था और वो भारत के पहले दो साइट्स थे जो रामसर कन्वेंशन में शामिल हुए थे। तो यहां से भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि सबसे पहला रामसर साइट्स में शामिल होने वाला भारत का साइट्स कौन सा है, सबसे पहला आपसे पूछा जा सकता है। तो याद रखिएगा, पहला है आपका चिल्का लेक जो कि 1981 में शामिल हुआ था, और दूसरा है आपका केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो कि राजस्थान में स्थित है, ये भी इसी डेट पर 1981 में ही शामिल हुआ था। तो दोनों रामसर साइट्स में एक साथ शामिल हुए थे। तो भारत के ये दो ऐसे साइट्स हैं जो पहली बार रामसर साइट्स में शामिल हुए थे। तो याद रखिएगा, यहां से भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। और वर्तमान समय में रामसर कन्वेंशन के तहत रामसर साइट्स में शामिल भारत के टोटल जो आर्द्रभूमि यानी कि वेटलैंड्स है उसकी संख्या 41 है वर्तमान समय में। और इसी वर्ष जनवरी 2020 में भारत के 10 साइट्स को रामसर साइट्स में शामिल किया गया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं रामसर साइट से रिलेटेड और भारत से रिलेटेड। तो याद रखिएगा, यहां से भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट हो सकता है। क्लियर है? चलिए बढ़े नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। चलिए इसके बाद जो हमारा अगला टॉपिक है वो है स्टैचू ऑफ पीस से रिलेटेड। तो कहां स्टैब्लिश किया गया है स्टैचू ऑफ पीस, ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो सकता है, आपसे परीक्षा में यहां से भी प्रश्न जो है वो पूछा जा सकता है। तो हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने जैन आचार्य श्री विजय वल्लभ सुरेश्वर जी महाराज की 191वीं जयंती के अवसर पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से राजस्थान के पाली जिले में निर्मित स्टैचू ऑफ पीस का अनावरण किया। तो प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट यही हो जाता है कि हाल ही में स्टैचू ऑफ पीस का अनावरण कौन से राज्य में किया गया है या कौन से जगह पे किया गया है, या स्टैचू ऑफ पीस कहाँ स्थित है, भारत के कौन से राज्य में स्थित है। तो इस तरह से कई तरीके से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। तो याद रखिएगा, राजस्थान के पाली जिले में जो है स्टैचू ऑफ पीस का जो हाल ही में अनावरण किया गया है। इसकी ऊंचाई 151 यानी कि 151 इंच है और इस प्रतिमा का जो निर्माण है वो अष्ट धातु से यानी कि 8 धातुओं को मिलाकर किया गया है, जिसमें प्रमुख जो है वो तांबा है। ठीक है, क्लियर है, याद रखिएगा। और विश्व की, इसके साथ ये भी याद रखिएगा कि विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा यानी कि स्टैचू ऑफ यूनिटी कौन से राज्य में स्थित है? गुजरात में स्थित है। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का प्रतिमा बनाया गया है। आपको ये बताना है कि स्टैचू ऑफ यूनिटी की जो हाइट है वो कितनी है, तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर सही हुआ तो ठीक, नहीं तो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में जरूर बताऊंगा। जैन आचार्य श्री विजय वल्लभ सुरेश्वर जी महाराज के बारे में अगर हम बात करें तो 1870 से 1954 में इन्होंने अपने संपूर्ण जीवन जो है वो जैन संत के रूप में निष्ठापूर्वक समर्पित रूप से भगवान महावीर के संदेशों को जो है शांति का संदेश वो पूरे भारतवर्ष में फैलाते रहे। तो इन्हीं की प्रतिमा जो है स्थापित किया गया है राजस्थान के पाली जिले में, जिसका नाम दिया गया है स्टैचू ऑफ पीस। याद रखिएगा, वनडे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। चलिए इसके बाद आज का हमारा जो अगला टॉपिक है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुपर कंप्यूटर परम सिद्धि के बारे में। हाल ही में विश्व के शीर्ष 500 सबसे शक्तिशाली नॉन डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटर सिस्टम का एक रैंकिंग रिलीज किया गया है, जिसमें भारत का परम सिद्धि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट कंप्यूटर जो है इसने 63वां स्थान हासिल किया है। रैंकिंग का जो नंबर है इस परम सिद्धि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुपर कंप्यूटर का वो 63वां है। इसको आपको ध्यान में रखना होगा। विश्व के शीर्ष 500 सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर का जो है हाल ही में रैंकिंग रिलीज किया गया है। परम सिद्धि जो है उच्च प्रदर्शन वाली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुपर कंप्यूटर प्रणाली है, जिसे राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन यानी कि national super computing mission NSM के तहत CDAC यानी कि centre for development of advanced computing यानी कि CDAC में स्थापित किया गया है। और एक पॉइंट आपको ये भी ध्यान रखना होगा कि CDAC द्वारा जो पहला स्वदेशी सुपर कंप्यूटर बनाया गया था वो आपका 1999 में बनाया गया था, जिसका नाम था परम 8000। ठीक है, तो ये पहला आपका स्वदेशी कंप्यूटर 1999 में बनाया गया था, जिसका नाम था परम 8000। और AI super computer परम सिद्धि के बारे में भी याद रखिएगा, विश्व के सबसे शक्तिशाली 500 कंप्यूटर्स में नॉन डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटर सिस्टम में इसे जो रैंकिंग प्राप्त हुआ है वो 63वां प्राप्त हुआ है। आपका वन डे एग्जाम के लिए ये भी एक टॉपिक जो है बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। क्लियर? चलिए बढ़े नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। चलिए यहाँ देखिए अगला टॉपिक है हमारा मालाबार युद्धाभ्यास से रिलेटेड। मालाबार युद्धाभ्यास 2020 का हाल ही में आयोजन किया गया।
ये इस वर्ष इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अब तक जो है मालाबार युद्धाभ्यास त्रिपक्षीय होता था, यानी कि तीन देशों के मध्य आयोजित किया जाता था, भारत, अमेरिका और जापान। लेकिन इस वर्ष इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इस युद्धाभ्यास में ऑस्ट्रेलिया को भी शामिल किया गया है, यानी कि वर्ष 2020 का नौसैनिकों के मध्य आयोजित किया जाने वाला मालाबार युद्धाभ्यास जो है वो चार देशों के मध्य आयोजित किया गया, भारत, जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया। तो 17 नवंबर 2020 को भारत, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और जापान की नौसेनाओं ने मालाबार अभ्यास के दूसरे चरण में भाग लिया। दुनिया के सबसे बड़े विमान युद्धपोत कौन सा है? यूएसएस निमित्ज, जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका के नौसैनिक का एक युद्धपोत है। तो याद रखिएगा कि दुनिया का सबसे बड़ा युद्धपोत जो है वो यूएसएस निमित्ज है। इसने भी इस अभ्यास में हिस्सा लिया। और मालाबार नौसैनिक अभ्यास भारत, अमेरिका, जापान की नौसेनाओं के बीच वार्षिक रूप से आयोजित किया जाने वाला एक त्रिपक्षीय अभ्यास है, लेकिन इसमें इस वर्ष से ऑस्ट्रेलिया को भी शामिल किया गया। अगर इसके थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात करें तो मालाबार नौसैनिक अभ्यास की शुरुआत जो है भारत और अमेरिका के बीच हुआ था। उस समय द्विपक्षीय हुआ करता था, इसमें जापान भी नहीं शामिल था। और पहली बार 1992 में जो है इस द्विपक्षीय अभ्यास को जो है वो आयोजित किया गया था भारत और अमेरिका के बीच मिलके। लेकिन वर्ष 2015 में इस अभ्यास में जो है जापान को भी शामिल किया जाता है, उसके बाद यह त्रिपक्षीय हो जाता है और वर्ष 2020 में जो है इसमें ऑस्ट्रेलिया को भी शामिल किया जाता है। तो पहली बार मालाबार युद्धाभ्यास कब हुआ? 1992 में हुआ। जापान को कब शामिल किया गया? वर्ष 2015 में किया गया। ऑस्ट्रेलिया को कब शामिल किया गया? तो आपका वर्ष 2020 में किया गया। इस वर्ष कब इसका आयोजन किया गया? इन सारे पॉइंट्स को आपको ध्यान रखना होगा। क्लियर? चलिए बढ़े नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। चलिए इसके बाद एक और युद्धाभ्यास इंपॉर्टेंट है, ये है आपका सिम्बेक्स 2020। सिम्बेक्स युद्धाभ्यास का आयोजन किसके किसके मध्य किया जाता है? यह भी एक नौसेना अभ्यास है जो कि भारत और सिंगापुर के मध्य द्विपक्षीय एक समुद्री अभ्यास है। और इस वर्ष जो है इसका आयोजन 23 से 25 नवंबर के बीच किया गया। कहाँ किया गया? तो अंडमान सागर में किया गया। अंडमान सागर का लोकेशन भी आपको याद होना चाहिए, बे ऑफ बंगाल में ये आपका रहा अंडमान सी, जो कि इंडियन ओशियन के अंडर आता है। तो अंडमान सी का लोकेशन आप याद रखिएगा। और इसमें भारतीय नौसेना रिपब्लिक ऑफ सिंगापुर नेवी के बीच जो है 1994 से, यानी कि पहली बार इसका आयोजन जो है सिम्बेक्स का 1994 में किया गया था। और 1994 से लेकर अब तक जो है प्रत्येक वर्ष सिम्बेक्स का आयोजन किया जाता है। और इस वर्ष जो इसका क्रम था वो 27th था। ठीक है, तो याद रखिएगा दोनों ही देशों के बीच नौसैनिक अभ्यास सिम्बेक्स इसलिए आयोजित किया जाता है ताकि जो दोनों ही देशों के बीच अंतर संचालन को बढ़ावा दिया जा सके और एक दूसरे की सर्वोच्च प्रथाओं को सिखाया जा सके, यानी कि एक दूसरे से सीखा जा सके। क्लियर है? चलिए बढ़े नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। चलिए इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट का इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका booker prize 2020 के बारे में है। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है और इससे भी रिलेटेड कई वर्षों से प्रश्न पूछते आ रहा है किसी न किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। तो याद रखिएगा कि वर्ष 2020 का जो बुकर पुरस्कार है वो किसे दिया गया है, तो इनका नाम है डगलस स्टुअर्ट। इनकी जो उपन्यास है सुगी बैन, इसी के लिए जो है वर्ष 2020 का बुकर पुरस्कार जो दिया गया है। और इन्होंने ये पहला ही नोवेल लिखा है और इसी के लिए इन्हें जो है बुकर पुरस्कार मिल गया। बुकर पुरस्कार जो है साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सबसे बड़े पुरस्कारों में से एक है और जिन्हें मिला है वो है स्कॉटलैंड के। नाम याद रखिएगा डगलस स्टुअर्ट। डगलस स्टुअर्ट का यह जो उपन्यास है एक लड़के के जीवन पर आधारित है जो कि 1980 के दशक में कहाँ ग्लासगो में पला बढ़ा और जिसकी मां नशे की समस्या से जूझ रही थी। तो ये वाला पॉइंट भी आप याद रखिएगा, यहां से भी आपसे प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा जा सकता है इस तरह से कि डगलस स्टुअर्ट वर्ष 2020 के लिए बुकर पुरस्कार जीता है। इन्होंने कौन सी उपन्यास के लिए जीता, तो उपन्यास का नाम याद रखिएगा सुग्गी बैन, और उपन्यास किस पर बेसिस है तो याद रखिएगा ये सेकंड पॉइंट। क्लियर है। और वर्ष 2020 के बुकर पुरस्कार के प्रतिभागियों में चुने गए लेखकों में भारतीय मूल की लेखिका भी शामिल थी जिनका नाम है अवनी दोषी, और जिन्हें इनकी उपन्यास बर्नट शुगर के लिए इसमें शामिल किया गया था। याद रखिएगा बुकर पुरस्कार जो है वो इंग्लिश नोबेल के लिए दिया जाता है, यानी कि अंग्रेजी उपन्यास के लिए दिया जाता है, और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दिया जाने वाला उपन्यास के यानी कि साहित्य के क्षेत्र में सबसे बड़े पुरस्कारों में से एक है। ठीक है, इसके बाद हम थोड़ी सी इंफॉर्मेशन यहाँ पर बुकर पुरस्कार से रिलेटेड भी लेते हैं। बुकर पुरस्कार जो है अंग्रेजी साहित्य का, जैसे मैंने आपको बताया कि सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार है जिसका सर्वोत्तम अंग्रेजी उपन्यास को दिया जाता है। इस पुरस्कार की शुरुआत जो है 1969 में अंग्रेजी में प्रकाशित उपन्यासों को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से किया गया था। और वर्ष 2019 के लिए किन्हें बुकर प्राइज दिया गया था, इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा। तो कनाडा की मार्गरेट एटवुड और ब्रिटेन की बर्नार्डिन एवरिस्टो को संयुक्त रूप से जो है बुकर पुरस्कार दिया गया था वर्ष 2019 का। तो 2019 का भी याद रखिएगा और 2020 का भी याद रखिएगा, यहां से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। क्लियर। चलिए इसके बाद आज का हमारा जो लास्ट टॉपिक है, हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ट्विटर पर 1 मिलियन फॉलोअर इकट्ठा कर लिए हैं और ये दुनिया का पहला सेंट्रल बैंक बन गया है जिसके जो ट्विटर पर फॉलोअर हैं वो 1 मिलियन हो गए हैं। तो दुनिया का पहला रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हो जाता है, इसीलिए आपका वनडे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा, कुछ खास नहीं है इसमें जानने के लिए, बस इतनी बातों को ध्यान रखिएगा कि भारतीय reserve bank 1 million Twitter follower वाला पहला सेंट्रल बैंक बन गया है। और इस तरह आरबीआई की अगर हम बात करें तो यूएस का जो फेडरल रिजर्व बैंक है उसके 6.7 लाख जो है फॉलोअर हैं और यूरोपीय सेंट्रल बैंक के 5.91 लाख जो है वो फॉलोअर्स हैं। तो इनसे कहीं ज्यादा फॉलोअर्स ट्विटर पर हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, और 1 मिलियन प्राप्त करने वाला पूरे वर्ल्ड का पहला सेंट्रल बैंक है। तो इसलिए आपसे यहाँ पर वनडे एग्जाम में ये प्रश्न पूछा जा सकता है। तो आज के लेक्चर में इतना ही टॉपिक था, लेकिन जितने भी टॉपिक्स को हमने एनालिसिस किया उस टॉपिक्स के आधार पर आपसे यहाँ पर मैं कुछ प्रश्न पूछता हूं जिसका जवाब आपको नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। जो भी क्वेश्चन है इसका एनालिसिस हमने कर लिया है, तो उसी एनालिसिस के आधार पर आपसे ये प्रश्न है जिसका जवाब आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। ये आपका एक रिवीजन की तरह हो जाएगा ताकि आपने जो पढ़ा है आपको ये पता चल सके कि आपके माइंड में है या नहीं। ठीक, चलिए पहला प्रश्न है, वर्तमान समय में भारत में रामसर साइटों की संख्या कितनी है? 37, 39, 41 या फिर 43। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष भारत में G20 शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाना प्रस्तावित है? 21, 22, 23 या फिर 24। दोनों प्रश्नों का जवाब आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। तो आज के इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही, और जैसे मैंने आपको बताया कि अगर इस लेक्चर का आपको पीडीएफ चाहिए तो वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा, जिसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या फिर फर्स्ट कमेंट में भी इसका लिंक आपको मिल जाएगा। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आने पे आप लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो आज के इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही। Thank you very much.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।